नमस्कार दोस्तों। दोस्तों एनजीओ के केस में मैंने आपको बताया था कि तीन तरह की एनजीओ होती हैं, सोसाइटी, ट्रस्ट, सेक्शन एट कंपनी। ये Minutes बुक क्या होती है, एनजीओ के केस में Minutes बुक क्या होती है, ये आपको जानना बहुत जरूरी है। क्यों जरूरी है वो भी मैं आपको बताता हूँ, और कैसे बनती है मैं वो भी आपको बताता हूँ। दोस्तों Minutes बुक जो होती है ना, आपको ये पता होगा जब आप एनजीओ के रनिंग करेंगे, मैनेजमेंट लेंगे, डिसीजन लेंगे, तो हर एनजीओ में एक रिक्वायरमेंट होती है, चाहे आप सेक्शन एट कंपनी हो, चाहे आपकी ट्रस्ट हो, चाहे आपकी सोसाइटी हो, आपको एक फिक्स टाइम पे मीटिंग करनी होती है। और एनजीओ के केस में दो तरह की मीटिंग होती है, एक होती है जनरल बॉडी मीटिंग और एक होती है गवर्निंग बॉडी की मीटिंग। दो तरह की मीटिंग होती है। जब हम मीटिंग करते हैं, उस मीटिंग में, उस मीटिंग में क्या-क्या डिस्कस हुआ, जो मेंबर आए उनका डिस्कशन हुआ, जो रेजुलेशन उसमें पास हुए, जो डिसीजन लिया गया, उसके कंटेंट को जब से मीटिंग शुरू हुई है जब से लेके एंड तक हम उस एक रजिस्टर में लिख लें, सो that कभी भी हमें प्रोड्यूस करना पड़ जाए इनकम टैक्स में, एफसीआरए में, सोसाइटी registration में या सोसाइटी अथॉरिटी में, कहीं पे भी, तो हम दिखा सके देखो इतने तारीख को ये रेजुलेशन पास हुआ था, इतने लोगों ने प्रेजेंट हुए थे, इतनों ने सहमति दी थी, इतनों ने सहमति नहीं दी थी। ऐसे करके अगर वो इन्फॉर्मेशन हम रिटर्न में एक रजिस्टर में लिख देते हैं तो दोस्तों उसे कहते हैं Minutes बुक। इसे कहते हैं Minutes बुक। इसका मतलब क्या हुआ कि जो आपकी मीटिंग हुई है उसकी सारी समरी, उसकी सारी डिटेल उस बुक्स में होती है, जिसे Minutes बुक कहा जाता है। बहुत सिंपल है और मैं गारंटी से बता रहा हूँ 90% सोसाइटी इस Minutes बुक को मेंटेन नहीं करती, जो कि रखना बहुत जरूरी है, कंपलसरी है, लॉ में लिखा हुआ है, आपको Minutes बुक रखनी है। दोस्तों सोसाइटी के केस में मैंने आपको पहले भी बताया था, चाहे आपकी स्टेट लेवल हो चाहे ऑल इंडिया लेवल हो, आपको चार मीटिंग करनी जरूरी होती है। चार मीटिंग किसकी? गवर्निंग बॉडी की चार मीटिंग और जनरल बॉडी की एक मीटिंग करनी कंपलसरी होती है एज पर लॉ। चार मीटिंग तो आप गवर्निंग बॉडी की कर रहे हैं और एक जनरल बॉडी की कर रहे हैं, तो मिनट्स में पांचों की इंफॉर्मेशन रखना, कौन लोग आए थे, किसके सिग्नेचर थे, क्या डिसीजन हुआ, कितने सहमति दी, कितनों ने सहमति नहीं दी, सब कुछ डिटेल उसमें होनी चाहिए। अगर आप अपनी सोसाइटी का कभी भी अमेंडमेंट कराते हैं तो क्या आप जानते हैं जो ऑफिसर होते हैं वो इस Minutes बुक को म-, मंगाते हैं। और खाली ये यूज़ नहीं है, और भी उसके यूज़ होते हैं कि Minutes बुक को प्रॉपरली मेंटेन, प्रॉपरली साइन, और ये, ये लीगल डॉक्यूमेंट होता है जो आपके पास हमेशा रखना चाहिए। और ये सोसाइटी के केस में नहीं, अगर आपके ट्रस्ट में भी मीटिंग का प्रोविजन है तो ट्रस्ट के केस में भी आपको मीटिंग की Minutes बुक रखनी पड़ती है। सेक्शन एट कंपनी में तो बहुत ज़्यादा कंपलसरी है और वो Minutes बुक आपको मेंटेन करनी है। इसका मतलब तीनों कैटेगरी जो एनजीओ की हैं, अगर कहीं भी कोई भी कैसी भी मीटिंग हो, चाहे वो जनरल बॉडी की मीटिंग हो, चाहे वो गवर्निंग बॉडी की मीटिंग हो, चाहे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मीटिंग हो, चाहे इमरजेंसी मीटिंग हो, हर मीटिंग की Minutes बुक मेंटेन करना जरूरी होता है और वो हर एनजीओ को रखनी चाहिए। लेकिन मेरे प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस में 80 टू 90% एनजीओ इसे नहीं रखती हैं। तो दोस्तों इस चीज़ से एक लर्निंग लीजिएगा और अपने डॉक्यूमेंट को कंप्लीट रखिएगा। दोस्तों इससे रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी किसी भी तरह की क्वेरी है, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, एसएमएस कर सकते हैं, मैं आपकी प्रॉब्लम को सोल्व करने की कोशिश करूंगा। Thank you so much. फिर मिलते हैं नए वीडियो और यूनिक वीडियो इन्फॉर्मेशन के साथ।